नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मज़ेदार से एकदम बढ़िया से करेले के पकौड़े। अब जैसे मैंने करेले का नाम लिया तो आप सोचोगे मज़ेदार कैसे हुए, पर सच कह रही हूँ अगर आपने इस तरह से बना लिए ना तो आपको मज़ेदार ही लगेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिए है उसके लिए करेले। ये मैंने 250 ग्राम जितने लिए हैं और ये मैंने छोटे वाले लिए, आप चाहे तो बड़े वाले भी ले सकते हैं। इसे हमें छिलके के साथ ही कुछ इस तरह से काटना है। मैंने पहले से ही करेले को पानी से अच्छे से वॉश करके साफ़ कपड़े से पोंछ लिया था। देखो करेले को पूरा मत काटना, आधे तक इस तरह से काटना है और इसका जो कड़वापन है वो आता है बीज से, तो बीज को हम निकाल लेंगे तो कड़वापन तो दूर हो गया। तो ये बहाना तो आप मत कीजिएगा कि हम करेले नहीं खाते हैं। तो इसी तरह से मैंने सारे करेले को काट लिया और यहाँ पर मैंने ले लिया है चावल का आटा। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ नमक स्वाद के अनुसार और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये एक कप मैंने चावल का आटा लिया है, अच्छे से मिला लेना है। अब ये जो करेले हैं ना, इस पर हमें ये चावल का आटा अंदर अच्छे से पूरे में लगा लेना है। अब आप सोच रहे हैं ये ऐसा क्यों कर रही हूँ मैं, तो देखो अगर तुरंत ही आप इसे बेसन के गोल में से लगाकर तेल में डालोगे ना तो बेसन का गोल इस पर चिपकेगा नहीं। और इस तरह से चावल का आटा एक एक कोटिंग कर लो, एक अच्छे से लगा लो, उसके बाद बेसन का गोल लगाना, बहुत ही अच्छे से चिपकेगा। ये आपके लिए ट्रिक थी। बेसन का गोल बनाने के लिए एक कप बेसन, आधा कप चावल का आटा, नमक स्वाद के अनुसार, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच अजवाइन को हाथों से मसल कर डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और गोल बनाना है। तो देखो ये जो करेले के पकौड़े हैं, इसके लिए जो गोल है ना वो पतला नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए गोल, इसलिए थोड़ा थोड़ा कर कर ही पानी डालना है। ऐसा नहीं आप एक साथ ही पानी डाल दें, उससे आपको तकलीफ़ हो सकती है। अब ये जो बेसन का गोल है इसमें भी मैंने चावल का आटा डाला है। तो चावल का आटा डालने से ना पकौड़े जो है वो कुरकुरे बनते हैं, पर अगर आपको नहीं डालना है तो मत डालना। तो देखो गोल बनकर तैयार है। मैंने पहले से ही पकौड़े तलने के लिए तेल गरम करने रख दिया है। अब ये जो करेले हैं इस पर हमें अच्छे से देखो इस तरह से बेसन का गोल लगाना है। तो आप देख सकते हैं पूरा अच्छे से मैंने लगा लिया और अच्छे गरम तेल में हमको ये डाल देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से करेले को डालने के बाद एकदम ये कुरकुरे हो जाए, ऊपर से सुनहरा कलर आ जाए एकदम बढ़िया सा, तब तक इसे हमें फ्राई करना है, यानी कि तलना है। तो बीच बीच में इस तरह से देखो इस तरह से पलटते भी रहना और एकदम ये कुरकुरे हो गए बढ़िया से, तो इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरह से मैंने बाकी बच्चे भी बना लिए है, तो बनकर तैयार है करेले के पकौड़े। सच बता रही हूँ, इस तरह से खा के देखो आपको मज़ा ही आ जाएगा। और इसे केचप के साथ या कोई भी मनपसंद चटनी के साथ इसे लीजिए, बच्चे हो या बड़े, ये पकौड़े सब खाना पसंद करेंगे क्योंकि इसका स्वाद ही इतना बढ़िया है, एकदम कुरकुरे, एकदम मज़ेदार लगते हैं। तो घर पर आप इसे ज़रूर ट्राई करना और यहाँ तक आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.